Welcome back everyone, my name is Sagar and we are back here with another video. So आज है डे 154 हमारी POTD सीरीज का। तो आज का question करते हैं, चलो। इसका नाम है Aggressive Cows और ये गिवन तो है मीडियम लेवल question और यार ये ऑलरेडी काफ़ी फेमस question है। इसके आपको यूट्यूब पे काफ़ी सारे सोल्यूशन वीडियो मिल जाएंगे। तो चलो आज देखते हैं इसको अपने तरीके से कैसे सॉल्व करेंगे। तो first of all we are given an array that is consisting n integers which denote the position of stalls. तो हमारे पास एक एरे गिवन है हमारा एन लेंथ का, जिसके अंदर हमारे पास पोजीशन ऑफ स्टॉल्स गिवन है। तो ठीक है, and you are also given an integer k which denote the number of aggressive cows. तो हमारे पास साथ में एक इंटीजर भी गिवन है जिसमें हमारे पास नंबर ऑफ काउज गिवन है। तो हमें हमें करना क्या है इस question के अंदर, you are given the task of assigning stalls to k cows. तो जो हमारे पास यहाँ पे ये एरे के अंदर स्टॉल्स की पोजीशन गिवन है ना, उसमें से हमें कुछ stalls in k number of cows को असाइन करनी है। एंड उसमें हमारे पास कंडीशन क्या है, such that the minimum distance between any two of them is maximum possible. तो इसका मतलब क्या है, अगर हमने दो काउज को दो स्टॉल्स असाइन करी है तो उनका जो बीच का डिस्टेंस होना चाहिए ना, वो हमारे पास मैक्सिमाइज करना है हमने। तो हमारे पास ये टास्क है। तो अब इस question को हम सॉल्व कैसे करेंगे, सपोज करो ये हमारे पास एग्जाम्पल है, तो इसको हम करके देखते हैं। वन टू फोर एट नाइन। तो हमारे पास ये एरे की फॉर्म में गिवन है। अगर इसको हम पोजीशन की फॉर्म में देखें तो सपोज करो ये हमारे पास एक लाइन होगी। सपोज करो ये हमारे पास एक लाइन है, इसमें हमारे पास पोजीशन है one two four eight nine. तो यहाँ पे होगी सपोज करो वन, यहाँ पे हमारे पास होगी टू, यहाँ पे हमारे पास हो गई फोर, यहाँ पर एट एंड यहाँ पर हो गई हमारे पास नाइन। तो सपोज करो ये हमारे पास लाइन में पोजीशन ऑफ स्टॉल्स की बना है और हमारे पास नंबर ऑफ काउज है थ्री। तो हमें थ्री काउज को यहाँ पे सभी स्टॉल्स असाइन करनी है, ठीक है। तो अगर हम इसको असाइन करना स्टार्ट करें, सबसे पहले हमारे पास फर्स्ट काउ को हम बिल्कुल ब्रूट फोर्स सोचते हैं। हम हमारा जो ब्रूट फोर्स तरीका क्या होने वाला है, हम सारी काउज को लीनियरली अपना ये स्टॉल्स असाइन करेंगे। तो सबसे पहले हमने सी वन काउ वन को ये स्टॉल्स असाइन कर दी, सी टू और सी थ्री। तो हमने लीनियरली यहाँ पे इनको असाइन कर दिया। अब इनका डिस्टेंस देखो, टू माइनस वन इनका डिस्टेंस हो गया वन, और फोर माइनस टू इनका डिस्टेंस हो गया हमारे पास टू। और हमको निकालना क्या है, minimum distance between any two of them. तो मिनिमम डिस्टेंस हमें करना है और उनको उसको हमने मैक्सिमम पॉसिबल बनाना है। तो इन इन में से मिनिमम डिस्टेंस क्या आ रहा है, इसका वन इसका टू, तो यहाँ पे मिनिमम डिस्टेंस आ रहा है टू हमारे पास। और अगर यहाँ पे हमारे पास ये मैक्सिमम नहीं बना तो हमारे पास अगला तरीका क्या हो सकता है, पहली काउ को हम यहीं पे रखें, दूसरी काउ को यहाँ पे, और तीसरी काउ को यहाँ पे रखने की जगह यहाँ पे रख दें सी थ्री। तो यहाँ पे हमारा कितना डिस्टेंस आ रहा है, इसका वन आ रहा है और इसका हमारे पास कितना आ रहा है, एट माइनस टू हमारे पास सिक्स आ रहा है। तो इसका डिस्टेंस हमारे पास सिक्स आ रहा है, यहाँ से यहाँ तक सिक्स है। तो सिक्स और वन हमारे में से मिनिमम कौन सा है, वन। ओके, यहाँ पे भी हमारे पास टू नहीं आएगा, यहाँ पे भी हमारे पास वन ही आएगा, क्योंकि इन दोनों में से वन और टू में से मिनिमम क्या है, वन। एंड अगर इसके बाद हम आगे चलें तो हम अगली काउ कहाँ पे असाइन कर सकते हैं।
सबसे पहले हमने सी वन को यहीं पे रखा, सी टू को भी यहीं पे रखा और सी थ्री को हम एंड पे रख रहे हैं। ये हमारा बिल्कुल ब्रूट फोर्स तरीके से चल रहा है। इसका डिस्टेंस हो गया वन, इसका डिस्टेंस हो जाएगा नाइन माइनस टू यानी कि वो सेवन हो जाएगा। तो वन और सेवन हमारे पास मिनिमम आ गया वन। एंड इसके बाद अगर हम आगे चलें तो ये हम पूरी लास्ट तक रख चुके हैं। अब इसको हम आ, अपना अगला तरीका यूज़ करेंगे। तो इसमें आप सपोज करो जैसे हम रिकर्सिव चल रहे हैं, हम इसमें यूज़ कर रहे हैं बैक ट्रैकिंग का, तो इसमें हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑब्वियसली हमारी एक्सपोनेंशियल जाने वाली है। बट हम एक बार ट्राई कर रहे हैं, इसमें हमारे पास दिक्कत क्या आएगी, कितने सारे केसेस बनेंगे और हम इसको फिर ऑप्टिमाइज कैसे करेंगे सोल्यूशन को। तो सी वन हमने यहाँ पे रखा, सी टू को यहाँ पे रखने की जगह हम यहाँ पे रखेंगे फोर पे। तो सी टू हमारे फोर पे आ गई और सी थ्री हमारा एट पे आ गई। तो इसका डिस्टेंस क्या आ गया, four minus one, four minus one हमारे पास कितना हुआ, ये हो गया हमारे पास three, four minus one three, और एट और फोर इसका डिस्टेंस क्या हो गया, एट माइनस फोर हमारे पास कितना हुआ, फोर। तो इन दोनों का मिनिमम लेना है उन्हें, मिनिमम आएगा हमारे पास थ्री। तो इन ये वाली कॉन्फ़िगरेशन में हम अगर हमने काउस को रखा तो उसका डिस्टेंस थ्री, अगर इसमें रखा तो वन और ऊपर वालों में भी वन। तो इसके बाद हम अगली चीज़ देखते हैं, अगली कॉन्फ़िगरेशन में कैसे रख सकते हैं हम। तो यहाँ पे हमने फोर पे रखी थी, तो चलो इसके बाद हम इसको नाइन पे रखते हैं। तो ये हमारा सी टू यहीं पे रहेगा, इसका डिस्टेंस हमारा थ्री रहेगा और इसको हम सी थ्री को नाइन पे रखेंगे तो इसका डिस्टेंस हमारा फाइव बन जाएगा। स्टिल हमारा मिनिमम डिस्टेंस अभी भी थ्री रहेगा। एंड इसके बाद अगर हम आगे चलें तो सी वन यहीं पे रहेगी और सी टू को हम फोर पे रखने की जगह एट पे रखेंगे। तो सी टू यहाँ पे और सी थ्री यहाँ पे। तो इसका डिस्टेंस हमारा कितना आ जाएगा, हमने सेकंड का रखी है एट पे और फर्स्ट का है हमारी वन पे, तो एट माइनस वन हमारे पास यहाँ पे सेवन आएगा। बट इसका डिस्टेंस अगर हम देखें तो एक का नाइन पे, एक का एट पे, इसका डिस्टेंस है वन, तो इन दोनों का मिनिमम हमारे पास वन आएगा। तो यहाँ पे तो आप ये एज्यूम कर सकते हो। इसके बाद भी हमारे पास और मल्टीपल टेस्ट केसेस बनेंगे। इसके बाद हमने हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमने सी वन पे रखा था तो इसको हम सी टू पे रखेंगे, फिर अपना इन दोनों की इन दोनों के लिए अपना सारे के सारे पॉसिबल केसेस फाइंड करेंगे। तो इसके बाद हमारे पास और बहुत सारे केसेस बनने वाले हैं। तो इसके अंदर आप क्या देख रहे हो, हमारे पास काफ़ी सारे केसेस बन रहे हैं जिनकी हमको जरूरत नहीं है। और साथ साथ आप ये भी देख रहे हो हमारे पास यहाँ पे आंसर क्या आ रहा है, या तो ये वाला थ्री या ये वाला थ्री, मतलब ये दोनों हमारे पास आंसर आ रहे हैं। जब हमने काउ कहाँ पे रखी थी, या तो एक काउ वन पे रखें, एक फोर पे, और तीसरी या तो एट पे रख सकते हैं या नाइन पे। तो हमारे पास मिनिमम डिस्टेंस कितना आ रहा है, इनका थ्री आ रहा है और इनका हमारे पास फोर आ रहा है, या फिर हम फाइव भी कह सकते हैं अगर हम नाइन पे रखेंगे तो। तो हमारे पास आंसर में थ्री आना चाहिए। तो हमने इस आंसर को मैक्सिमाइज कर दिया, मिनिमम डिस्टेंस बिटवीन काउ। तो इसके अंदर हमारे पास अभी तो यहाँ पे तीन काउ है हमको दिख रहा है। अगर हमारे पास मल्टीपल काउज हो तो यहाँ पे हमारे काउज की वैल्यू कितनी हो सकती है, एन। तो एन हमारे पास यहाँ पे क्या है, इसका एरे का साइज, मतलब जितनी स्टॉल्स हैं हमारे पास उतनी हमारे पास नंबर ऑफ काउज भी हो सकती है। तो यार हमारे काउज की वैल्यू अगर बहुत बड़ी हो गई तो हमारे पास ये जो रिकर्सिव फंक्शन चलेगा।
जो हमारे पास ये रिकर्सिव फंक्शन चलेगा इसके अंदर हमारे पास बहुत सारे टेस्ट केसेस आ जाएंगे, तो वो हमारा एक्सपोनेंशियल टाइम काफ़ी ज़्यादा लग जाएगा। तो इसके अंदर ten to the power five है हमारे पास कंस्ट्रेंट। तो यार इसको हम सोल्व कर कैसे सकते हैं, इसके अंदर हम कर क्या रहे हैं, सबसे पहले ये देखो, इसके अंदर हम कर रहे हैं, हम कोई पोजीशन सेट कर रहे हैं और हम उसके अंदर से मिनिमम डिस्टेंस निकाल रहे हैं, फिर इसमें पोजीशन सेट कर रहे हैं कोई काउस की और फिर उसका मिनिमम डिस्टेंस कैलकुलेट कर रहे हैं, पोजीशन सेट कर रहे हैं फिर कैलकुलेट कर रहे हैं। तो इसका हम उल्टा कर सकते हैं, हम कह दें हम कोई अपना डिस्टेंस बता दें, हम डिस्टेंस पहले से बता दें और फिर पोजीशन कैलकुलेट करें कि वो पॉसिबल है या नहीं। तो इसका हम रिवर्स करेंगे। तो हम यहाँ पे कर क्या रहे हैं, एक बार दोबारा से ध्यान से सुनना। हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, पहले हम किसी काउस की पोजीशन को सेट कर रहे हैं, सी वन सी टू और सी थ्री को हमने किसी ना किसी पोजीशन पे रख दिया, फिर उनका हम डिस्टेंस फाइंड करेंगे कि ये मिनिमम आएगा या ये मिनिमम आएगा। बट मैंने अब बोला क्या कि हम क्या करेंगे, हम इसका रिवर्स करेंगे। हम पहले आपके काउस की पोजीशन को फिक्स नहीं करेंगे, हम पहले क्या करेंगे उसका डिस्टेंस बता देंगे कि हमारा थ्री डिस्टेंस है, क्या हम इसमें काउस को रख सकते हैं थ्री डिस्टेंस में अपने पूरे एरे के अंदर। तो जो ये हमारे पास नंबर लाइन है इसके अंदर हम अपने काउस को ऐसे थ्री डिस्टेंस के साथ रख सकते हैं, सी वन को यहाँ पे, सी टू को यहाँ पे, सी थ्री को यहाँ पे। तो ये चीज़ हम फाइंड करेंगे, हम थ्री को गेस कर रहे हैं कि हमारा आंसर थ्री हो सकता है, तो अगर हमारा पॉसिबल है तो हाँ हमारा आंसर थ्री हो सकता है। फिर उसके बाद चेक करेंगे कि हाँ हमारा फोर आंसर हो सकता है, तो अगर हो सकता है तो उसके लिए हम अपनी कॉन्फ़िगरेशन चेक करेंगे पॉसिबल है या नहीं। तो सबसे पहले इसको अगर हम लीनियर तरीके से सोचें तो सबसे पहले हमने वन चेक करा कि हमारा वन आंसर हो सकता है क्या, तो हम हम रख के देखेंगे। पहले हमारे पास एरे के अंदर यहाँ पे गिवन क्या है, एक सेकंड पहले मैं इसको बना लेता हूँ, वन टू फोर एट नाइन। तो हमने पहले कहा कि हमारा क्या आंसर हमारे पास वन हो सकता है, मैंने चेक करा कि हमारा आंसर वन हो सकता है, तो मैंने यहाँ पे रखा एक काउ को, सेकंड काउ को यहाँ पे रखा, थर्ड काउ को यहाँ पे रख दिया। तो इसका डिस्टेंस वन है, इसका डिस्टेंस टू है, तो वन टू हमारा आंसर यहाँ पे वन हो सकता है। ठीक है, हमारा वन डिस्टेंस होना चाहिए, उससे ग्रेटर भी हो सकता है, तो हमारा मिनिमम आंसर हमारे पास वन आएगा। ठीक है, हमारा आंसर वन हो सकता है। इसके बाद हम टू पे चेक करें क्या टू हमारा आंसर हो सकता है। वन पे रखिए एक काउ, हम टू पे रख सकते हैं क्योंकि इसका डिस्टेंस वन हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, हम अपनी सेकंड काउ को यहाँ पे रखेंगे। तो सेकंड काउ को यहाँ पे रखा तो फोर माइनस वन इसका डिस्टेंस थ्री हो गया, जो कि हमारा ग्रेटर देन टू है, तो टू तो हो गई, अब थ्री भी हो सकता है हमारा। अब इसके बाद थर्ड काउ को रखना है, तो थर्ड काउ को हमने यहाँ पे रख दिया, इसका डिस्टेंस क्या हुआ फोर, तो थ्री और फोर हमारे पास ये हो सकता है, टू हमारे पास टू मिनिमम डिस्टेंस हो सकता है, हाँ हो सकता है। अब थ्री के लिए चेक करें तो थ्री के लिए भी यही कन्फिग्रेशन चल जाएगी, थ्री भी हमारा आंसर हो सकता है। अब फोर चेक करें अगर हम, तो फोर के लिए क्या हमारा आंसर हो सकता है, तो हमने फर्स्ट काउ को यहाँ पे रखा, अगर हम सेकंड काउ को यहाँ पे रखेंगे तो इसका डिस्टेंस आ जाएगा थ्री, तो हम सेकंड काउ को यहाँ पे नहीं रख सकते क्योंकि मिनिमम डिस्टेंस फोर चाहिए। तो हम क्या करेंगे, सेकंड काउ को हम यहाँ पे रख देंगे, तो इसका डिस्टेंस कितना हो गया एट माइनस वन सेवन, तो ठीक है हमारा यहाँ पे आ रहा है। बट अगर हमने थर्ड काउ को रखना है तो थर्ड काउ को अगर हम यहाँ पे रखेंगे तो इसका डिस्टेंस आ रहा है वन, तो ये चीज़ हम नहीं कर सकते, यहाँ पे वन आ रहा है, यहाँ पे सेवन आ रहा है, तो हम थर्ड काउ को कहीं पे प्लेस ही नहीं कर सकते, तो मतलब है फोर का आंसर नहीं आने वाला। तो क्या हम फाइव आंसर ला सकते हैं? तो यार ऑब्वियस है, अगर हमारा फोर डिस्टेंस ही आंसर नहीं आ रहा तो आगे फाइव भी नहीं आएगा, सिक्स भी नहीं आएगा, सेवन भी नहीं आएगा, आगे हमारे आंसर नहीं आने वाले हैं। तो आपको ये चीज़ दिख रही होगी यहाँ पे हमारे पास कुछ आंसर आ रहे हैं एक पार्ट में और एक पार्ट में आंसर नहीं आ रहे हैं। तो यार हमारा यहाँ पे लीनियर चल रहे थे, हम पहले वन चेक कर रहे थे, फिर टू, फिर थ्री, फोर, फाइव, सिक्स। तो आपको ये चीज़ पता होगी हमारे लीनियर सर्च की हमारे पास उसका ऑप्टिमाइजेशन क्या होती है, बाइनरी सर्च। तो यहाँ पे हम लीनियरली चेक कर रहे थे वन टू थ्री फोर फाइव, उससे अच्छा हम क्या चेक करेंगे, बाइनरी सर्च। हम एक पार्ट में हमारा आंसर आ रहा है, दूसरे में नहीं आ रहा, तो हम उसको डिस्कार्ड कर देंगे और फिर इस पार्ट में अपना मैक्सिमम आंसर निकाल लेंगे। तो लीनियर सर्च की ऑप्टिमाइजेशन बाइनरी सर्च और वो हम कैलकुलेट करेंगे। तो बाइनरी सर्च करना है हमने। अब इसके अंदर हमको क्या चाहिए, एक लो पॉइंटर एक हाई पॉइंटर। तो लो हमारे पास क्या हो सकता है, लो हमारा होगा, हमने पहले सबसे पहले निकाल क्या रहे हैं, हम अपना डिस्टेंस निकाल रहे हैं। मिनिमम डिस्टेंस हमारा ये हो सकता है, हम अपना पहले क्या निकाल रहे हैं यहाँ पे, जैसे कि मैंने आपको बताया पहले हम क्या कर रहे थे, कॉन्फ़िगरेशन निकाल रहे थे, उसका डिस्टेंस चेक कर रहे थे। बट अपने आप बाइनरी सर्च वाले में हम क्या कर रहे हैं, हम डिस्टेंस निकाल रहे हैं और फिर कॉन्फ़िगरेशन चेक कर रहे हैं। तो पहले हमको डिस्टेंस निकालना है, तो हम डिस्टेंस हमारा मिनिमम क्या हो सकता है, लोएस्ट डिस्टेंस हमारा क्या हो सकता है, वन। तो अगर हमारे पास ऐसा केस आ रहा है वन टू थ्री हमारे पास पोजीशन है और हमको थ्री काउज रखनी है, तो पहली को यहाँ पे रखेंगे, दूसरी यहाँ पे, तीसरी यहाँ पे, तो हमारा मिनिमम डिस्टेंस क्या आ रहा है, वन वन। तो हमारा लोएस्ट पॉइंटर हमारा वन हो गया। अब हाई पॉइंटर हमारा क्या होगा, तो हाई पॉइंटर की अगर हम निकालें तो इसको हम चेक करते हैं। हाई पॉइंटर हमारे स्टॉल्स की वैल्यू क्या होने वाली है, ten to the power nine. Okay, तो हाई हाई पॉइंटर हम कैसे निकालेंगे, तो सपोज करो हमारे पास हाई पॉइंटर हमारे पास क्या आएगा, मैक्सिमम डिस्टेंस। तो मिनिमम डिस्टेंस हमारा वन आ सकता है, मैक्सिमम डिस्टेंस हमारा क्या आ सकता है, सपोज करो हमारा वन है, यहाँ पे हमारे पास वन थाउजेंड है और हमको सिर्फ दो काउज प्लेस करनी है। तो अगर हमको दो काउज प्लेस करनी है, एक हम यहाँ पे कर देंगे, एक हम यहाँ पे कर देंगे, तो हमारा मैक्सिमम डिस्टेंस क्या आ जाएगा इन दोनों के बीच का, वन थाउजेंड माइनस वन। तो ये हमारा last element minus first element, तो हमारा मैक्सिमम डिस्टेंस ये आ सकता है, इससे ज़्यादा हमारा डिस्टेंस आ सकता है। सपोज करो ये हमारे पास एरे है, इसके अंदर हमारे पास और भी वैल्यूज है बीच में, तो हमारे पास मैक्सिमम डिस्टेंस तो हमारा यही आने वाला है, maximum element minus minimum element. तो हम वो चीज़ कर लेंगे, मैक्स माइनस मिन एलिमेंट। तो ये हमारा हो गया हाईएस्ट पॉइंटर। तो इस इन दोनों के बीच में हमारा आंसर लाई करने वाला है, या तो हमारा हाई होने वाला है, अगर हमारे पास दो का होगा तो ये आंसर हो जाएगा, नहीं तो इन दोनों के बीच में हमारा आंसर लाई करेगा। तो ये लो पॉइंटर, ये हाई पॉइंटर, इनके बीच में हम बाइनरी सर्च का यूज़ कर लेंगे। तो आई होप आपको ये समझ आया होगा कि मैंने लो हाई कैसे निकाला है। तो चलो अब इसमें हम कोड की फॉर्म में देखते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास ये एग्जांपल गिवन है, सपोज करो ये अभी हमारे पास सॉर्टेड फॉर्म में गिवन है, बट जरूरी नहीं है हमारे पास सॉर्टेड फॉर्म में हो, तो इसको हम सॉर्ट भी करेंगे। तो सबसे पहले हम इसको सॉर्ट ही कर लेते हैं। चलो एरेज डॉट सॉर्ट हमारे पास स्टॉल्स, एंड इसके बाद हमको लो हाई की जरूरत है। लो हमारा वन होने वाला है हमेशा ही, और हाई हमारा क्या होने वाला है, हाई हमारा हमेशा होने वाला है last element minus first element. तो अभी हमारे पास ये सॉर्टेड फॉर्म में गिवन है, तो लास्ट एलिमेंट हमारा मैक्सिमम होगा और फर्स्ट एलिमेंट हमारा मिनिमम होगा।
Last element n minus one minus, इसका नाम है स्टॉल, माइनस हमारा फर्स्ट एलिमेंट यानी कि जीरो इंडेक्स एलिमेंट। तो अब हमारे पास लो हाई आ चुका है। अब हम एक कंडीशन लगा देंगे while low is less than high. तो इसके बाद हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमको करना क्या है, हमको बाइनरी सर्च में करते क्या है, या हम यहाँ पे आ चुके हैं, हमने अपना लो पॉइंटर ले लिया और हमने हाई पॉइंटर ले लिया। तो इसको थोड़ा क्लियर करके लिखते हैं। हमारा है वन टू फोर एट नाइन। तो हमने अपना लो पॉइंटर ले लिया हमारे पास वन, और हमारा हाई पॉइंटर ले लिया, यहाँ पे टू भी है, थ्री भी है, फोर फाइव सिक्स सेवन एट। तो हमारे पास हाई पॉइंटर क्या है, नाइन माइनस वन यानी कि एट। तो हमारा हाई पॉइंटर है ये, ठीक है। तो हमारा लो पॉइंटर ये हो गया, हाई पॉइंटर ये हो गया। तो आई होप आपको ये क्लियरली दिख रहा होगा। तो हमारे पास दो पॉइंटर आ चुके हैं। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, हम किसी मिडल वैल्यू के लिए चेक करेंगे, राइट। तो सबसे पहले अपनी मिड वैल्यू निकाल लेते हैं, low plus high by two. तो ठीक है, हमारा क्या आ गया nine plus one, okay eight nine by two, eight plus one by two, ये हमारे पास क्या आ गया फोर। तो हमारे पास फोर आ चुके हैं अब मिड वैल्यू के अंदर। तो हम फोर के लिए कॉन्फ़िगरेशन चेक करेंगे कि फोर को हम फोर डिस्टेंस के साथ हम तीन काउज को रख सकते हैं या नहीं। तो उसके लिए हम फंक्शन लिख लेंगे इफ हमारे पास ये मिड वैल्यू आई क्या है, हमारे पास पॉसिबल डिस्टेंस हो सकता है ये, तो इसको हम मिड मिड ही लिख लेते हैं। चलो इफ इज़ पॉसिबल, हमारे पास कितनी काउज को प्लेस करना है, ए नंबर ऑफ काउज को स्टॉल्स एरे के अंदर और इतने डिस्टेंस के साथ, मिड डिस्टेंस के साथ, ठीक है। तो ये चीज़ हम एक फंक्शन बना लेंगे अभी, और ये फंक्शन हमारा ऑफ एंड टाइम लेगा, क्योंकि हम करेंगे क्या, हम फर्स्ट काउ को यहाँ पे रखेंगे, सेकंड को यहाँ पे रखेंगे, थर्ड को यहाँ पे रखेंगे, तो पूरे एरे में ट्रेवर्स कर रहे हैं हम, राइट। तो वो हमारा ऑफ एंड टाइम लेगा। और ये हमारा जो हमारा इसको क्या कह सकते हैं, जो हमारा ये लूप चल रहा है बाइनरी सर्च के लिए, ये हमारा लॉग एंड टाइम लेगा। तो ठीक है, इसके अंदर हम क्या कर रहे हैं, हमने चेक कर लिया कि हमारा ये पॉसिबल है या नहीं है। तो ठीक है, अगर हमारा ये पॉसिबल हुआ तो हमारे पास क्या हुआ, तो हमारे पास फोर का आंसर पॉसिबल है, तो हमारा इस रेंज में आंसर पॉसिबल है, फोर पे आंसर पॉसिबल है तो फोर से नीचे भी होगा। तो फोर से नीचे तो चेक नहीं करना, हमको ग्रेटर आंसर चेक करने हैं। तो हमारे लो की वैल्यू क्या हो जाएगी, फोर प्लस वन। तो ठीक है, अगर हमारे पास ये पॉसिबल है तो लो की वैल्यू क्या हो जाएगी, mid plus one. And else case में अगर हमारे पास फोर के लिए आंसर पॉसिबल नहीं हुआ, जो हमको पता है कि इस केस में पॉसिबल नहीं है, हमको पता आंसर थ्री आने वाला है, तो हमारे फोर के लिए आंसर पॉसिबल नहीं है, तो हम क्या करेंगे, हाई की वैल्यू को कर देंगे मिड माइनस वन, यानी कि अब हम इस रेंज में चेक करेंगे हमारा आंसर है या नहीं है। तो हाई की वैल्यू हो जाएगी मिड माइनस वन। तो आई होप आपको ये बाइनरी सर्च वाला लॉजिक समझ आया होगा। सबसे पहले हम फोर की कॉन्फ़िगरेशन चेक करें, तो फोर की कॉन्फ़िगरेशन अगर हम चेक करें तो, तो इसके लिए पहले आप फंक्शन लिख ही लेते हैं हम।
इसके अंदर हमको के चाहिए एंड हमारा स्टॉल्स एरे, इसको हम ए आर आर ई कह देते हैं, और हमारे पास डिस्टेंस। तो सबसे पहले इसको हम अब इस एल्गोरिदम को ऑफ एन में हम कैसे चलाने वाले हैं, तो हम क्या करेंगे, पहली काउ को हम इस पोजीशन पे रख देंगे, क्योंकि ये, ये चीज़ तो गारंटी यार हमारी इस पोजीशन पे एक ना एक काउ रखेंगे हम, क्योंकि अगर हम यहाँ पे वन पे ना रखें हम टू पे रख रहे हैं तो उसके बाद यार उस ऑब्वियस है कि टू से हमारे पास ग्रेटर वैल्यूज ही आने वाली है, तो उनका डिस्टेंस हमारे पास कम हो जाएगा। बट अगर हम एक काउ वन पे रख रहे हैं तो उनका डिस्टेंस हमारे पास ग्रेटर आएगा। तो वन पे हमको डेफिनेटली एक काउ रखनी है, और हम काउंट लिख लेते हैं हमने कितनी काउ रख ली, एक काउ रख ली, और हमने प्रीवियस काउ हमने कहाँ पे रखी थी उसका उसकी पोजीशन, तो वो हमने रखी जीरोथ इंडेक्स पे। तो I hope आपको ये चीज़ समझ आई होगी कि हमने एक काउ रख दी है और हमारे यहाँ पे प्रीवियस काउ की पोजीशन क्या है ये, और अब हम लूप में चला के चेक करेंगे हमने कितनी काउज रखी है। तो इसके बाद हमने करना क्या है, सबसे पहले डिस्टेंस चेक करना है। इफ हमारे पास हमने क्या चेक करना है, ये करंट, हम अब यहाँ पे हम टू पे चेक कर रहे हैं, क्या हमने टू को क्या चेक करना है, हमारे पास ये एलिमेंट माइनस इसका पिछला पिछली काउ की पोजीशन। तो हमने क्या चेक करना है कि करंट एलिमेंट यानी कि टू, तो करंट हमारे पास पोजीशन क्या है, करंट पोजीशन है टू, और हमने पिछली काउ कौन सी पोजीशन पे रखी थी, माइनस प्रीवियस काउ, तो हमने पिछली काउ कौन सी पोजीशन पे रखी थी, वन पे, तो हमने अभी करंट पोजीशन है टू और हमने पिछली काउ रखी थी वन, तो इनका डिस्टेंस यानी कि टू माइनस वन हमारे पास कितना आ रहा है, वन। तो क्या ये वन हमारे पास ग्रेटर आ रहा है या फिर इक्वल आ रहा है हमारे मिनिमम डिस्टेंस से, तो इसको हम मिनिमम डिस्टेंस कह देते हैं, मिनिमम डिस्टेंस। तो अगर ये हमारे पास ग्रेटर या इक्वल आ रहा है बट ये हमको दिख रहा है कि ये हमारा छोटा आ रहा है, तो हम इस पोजीशन पे काउ को नहीं रख सकते, तो ठीक है, तो अगर इस पोजीशन पे नहीं रख सकते तो इस इफ कंडीशन से बाहर आ जाएंगे हम। एंड इसके बाद हम अगली पोजीशन पे आ जाएंगे। तो इसके बाद हम फोर पे आ चुके हैं। अब आई की वैल्यू हमारी यहाँ पे फोर पे है, तो हमारे पास ये करंट एलिमेंट आया फोर, और हमारी प्रीवियस काउ कौन सी पोजीशन पे रखी थी हमने, प्रीवियस काउ रखी थी हमने वन पे। तो हम क्या चेक करें, हमने current position minus previous cow की पोजीशन यानी कि फोर माइनस वन, ये हमारे पास कितना आ रहा है थ्री। तो क्या ये हमारे पास ग्रेटर देन या इक्वल टू है मिनिमम डिस्टेंस के, तो हमको दिख रहा है थ्री हमारा ग्रेटर देन नहीं है फोर के। ओके, तो हमारा ये भी ग्रेटर देन नहीं है। इसके बाद हम क्या करेंगे, हमारे पास अगली पोजीशन एट आ जाएगी। तो अगली पोजीशन हमारे पास एट आ चुकी है और इसका डिस्टेंस हमारे पास वन से कितना आ रहा है, एट माइनस सेवन, यानी कि हमारे पास ith position minus previous cow की पोजीशन, ये हमारे पास कितने आ रहे हैं सेवन। तो सेवन हमारे पास ग्रेटर देन है हमारे पास फोर, तो हम क्या करेंगे, अपनी एक काउ को एट पे प्लेस कर देंगे हम, यानी कि अपनी प्रीवियस काउ की पोजीशन को हमने क्या करना है आईएथ पोजीशन, यानी कि हमने प्रीवियस काउ अब हमारी कहाँ पे है, इस एट्थ वाली पोजीशन पे, और हमारे पास एक काउ प्लेस कर चुके हैं, तो हमको काउंट को भी प्लस प्लस कर देना है।
एंड इस लूप के बाद हमको क्या चेक करना है कि हमने के नंबर ऑफ काउज प्लेस करी है या नहीं, तो हमको ट्रू या फॉल्स रिटर्न कराना है। तो इफ हमारे पास काउंट की वैल्यू ग्रेटर देन या इक्वल टू है के के, तो हमको रिटर्न कराना है ट्रू और एल्स रिटर्न कराना है फॉल्स। तो यह जो हमारे काउंट है ये हमारे पास है कितने नंबर ऑफ काउज हमने प्लेस करी है। तो अगर हमारे पास डिस्टेंस फोर है तो हमने अब प्रीवियस काउ यहाँ पे प्लेस कर दिया है। अब इसके बाद हमारे पास क्या होगा, हम नाइन के लिए चेक करेंगे तो नाइन है और प्रीवियस काउ की पोजीशन है एट, तो इसका डिस्टेंस वन आ रहा है जो कि हमारे पास लेस देन फोर नहीं है। तो हम यहाँ पे एक और काउ प्लेस नहीं करेंगे, टोटल काउज हमने टू प्लेस करी है। तो हमारे काउंट की वैल्यू लेस देन लेस देन है के, तो हम रिटर्न फॉल्स कराएंगे। इसको हम सिंप्लीफाई करके ये भी लिख सकते हैं, count greater than equal to K, हम डायरेक्ट ये भी रिटर्न करा सकते हैं। तो हमने यहाँ पे अपना चेक कर लिया है कि हम किसी भी नंबर ऑफ मिनिमम डिस्टेंस के साथ अपनी काउज को प्लेस कर सकते हैं, नहीं यहाँ से हमारा ट्रू या फॉल्स रिटर्न हो रहा है, राइट। तो I hope आपको ये लॉजिक समझ आ गया होगा अब। एंड uh, इसको इरेज करते हैं। तो अब हमको ये पता लग गया, ठीक है, हमको अब ये चीज़ पता लग गया हमारा फोर के साथ तो आंसर नहीं आने वाला है। तो फोर के साथ अगर हमने देखो, अगर हमने यहाँ पे फोर के साथ अपना आंसर कॉल किया, यहाँ पे मिड की वैल्यू आई हमारे पास फोर, तो हमने फोर के साथ कॉल किया तो हमारा पॉसिबल नहीं होने वाला। तो एल्स में गए और हाई की वैल्यू होगी मिड माइनस वन, तो हाई की वैल्यू होगी मिड माइनस वन, हाई की वैल्यू मिड की वैल्यू यहाँ पे थी और हाई की वैल्यू होगी हमारे पास मिड माइनस वन, यानी कि ये। तो अब हमारे पास ये पोजीशन है और लो की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे है। तो इसके बाद हम three plus four by two करेंगे तो हमारे पास मिड की वैल्यू आएगी टू, तो मिड की वैल्यू हमारे पास टू आ चुकी है। ओके, हमारे पास अगली पोजीशन में मिड की वैल्यू टू आएगी, ये पोजीशन आएगी। और इसके लिए अगर हम कॉन्फ़िगरेशन चेक करेंगे तो यहाँ पे एक पोजीशन, एक काउ को यहाँ पे रख रहे हैं, एक काउ को यहाँ पे रख रहे हैं, एक काउ को यहाँ पे रख रहे हैं और थर्ड काउ को हम यहाँ पे रख रहे हैं। तो इसके लिए हमारे पास पॉसिबल आंसर आ जाएगा और लो की वैल्यू हो जाएगी मिड प्लस वन, यानी कि लो की वैल्यू यहाँ पे थी और मिड की वैल्यू यहाँ पे थी, लो की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे, यानी कि थ्री पे ही हो जाएगी। ओके, तो इसके लिए भी हमको चेक ही करना है, लेस देन इक्वल टू आएगा यहाँ पे, ठीक है। तो अगर हम यहाँ से ब्रेक कर रहे हैं, अगर low low is less than high कर रहे हैं और फिर हम ब्रेक कर रहे हैं तो हमको लास्ट में क्या रिटर्न कराएंगे, हमारा थ्री के लिए पॉसिबल हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता हमारा आंसर। तो जरूरी नहीं है कि हमारा थ्री के लिए आंसर पॉसिबल हो, तो इसके लिए हमको यहाँ पे लेस देन इक्वल टू के लिए भी हमको चेक करना ही पड़ेगा। एंड अगर हमारा इसके लिए आंसर है पॉसिबल नहीं हुआ तो हाई को मिड माइनस वन कर देंगे हम, और इसके बाद हम अपना लास्ट में रिटर्न कराएंगे हाई, लूप के बाद आएगा। तो हमने हाई क्यों रिटर्न कराया वो अभी देखते हैं हम। तो इसके बाद आपको पता लग गया लो और हाई अभी हमारे थ्री पे है और हमारा टू के लिए आंसर आ चुका है, ठीक है। तो टू के लिए आंसर आ चुका है तो हम टू के आगे चेक करेंगे अब। तो अब हमारा लो और हाई दोनों ही थ्री पे है तो हम थ्री के लिए आंसर चेक करेंगे, मिड भी थ्री आएगा। तो अगर थ्री के लिए चेक करें तो हमने फर्स्ट काउ यहाँ पे प्लेस करी और सेकंड काउ हम कहाँ पे प्लेस करेंगे, फोर माइनस वन डिस्टेंस है थ्री, तो सेकंड काउ यहाँ पे, थर्ड काउ चाहे यहाँ पे करो चाहे यहाँ पे करो हमारा आंसर आ जाएगा। तो थर्ड काउ यहाँ पे प्लेस करी, इसका डिस्टेंस है फोर, इसका डिस्टेंस है थ्री। तो हमने थ्री डिस्टेंस के साथ तीन काउज को प्लेस कर दिया है। अब हमारे पास आंसर क्या आएगा, हम इस कंडीशन में जाएंगे, हम इस कंडीशन में जाएंगे, हमारे पास पॉसिबल आंसर है और लो की वैल्यू हो जाएगी मिड प्लस वन। तो मिड हमारे पास यही है, लो भी हमारे पास यही है, तो लो की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास यहाँ पे फोर पे, तो लो की वैल्यू फोर पे होगी और हाई की वैल्यू हमारे पास थ्री पे है। तो हमारे पास लो ग्रेटर हो गया हाई के। तो जैसे कि आपको यहाँ पे थोड़ा क्लियर करके दिखाता हूँ, वन टू थ्री फोर। अब उसके बाद हमारे पास और वैल्यूज़ है। सबसे पहले हमारे पास ये मिड वैल्यू आई थी, लो और हाई दोनों यहाँ पे थे, तो हमारे पास थ्री के लिए आंसर सक्सेसफुल आ रहा है। तो हम लो की वैल्यू को क्या कर रहे हैं, मिड प्लस वन। तो अगर हमारे पास कहीं भी आंसर सक्सेसफुल आ रहा है तो हम उसकी अगली रेंज में चेक कर रहे हैं। तो अगर लो की वैल्यू हमने यहाँ से हटा के यहाँ पे कर दी तो लो हमारा ग्रेटर देन हाई हो गया, और हमको पता है फोर के लिए हमारे पास आंसर नहीं आने वाला, तभी हमने हाई को यहाँ पे रखा था। तो मतलब हमारे पास आंसर अब हाई पे है। तो या तो आप अलग से भी एक वेरिएबल में आंसर स्टोर करा सकते हो, या तो फिर आप लास्ट में हाई रिटर्न करा दो। अब ये हमारे पास एल्गोरिथम ठीक चल रही है। और अगर यार मैं इसकी बात करूं, हमारे पास इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी है, तो अगर मैं कहूँ कि इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ एन आ रही है, तो अभी पहले इसको सबमिट करके देखते हैं एक बार। आई होप ऑडियो क्लियर होगी। तो हमारे पास ये सबमिट हो चुका है। और इसकी अगर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बात करूँ तो ऑफ एन आ रही है, क्योंकि अगर हम यहाँ पे कैलकुलेट करें, देखो ये हमारे पास ऑफ एन टाइम ले रहा है ना, बट हम इसको देख रहे हैं कि हम इसको बार बार फंक्शन को कॉल करें तो ऑफ एन कैसे आ रही है। तो सबसे पहले देखो हम बाइनरी सर्च कर रहे हैं, तो बाइनरी सर्च की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होती है, लॉग एन। जो एन होता है हमारे पास ये उसका होता है डिस्टेंस, हमारे पास कितना डिफरेंस आ रहा है, तो डिफरेंस कितना आ रहा है हमारा, maximum element minus minimum element. तो मैक्सिमम एलिमेंट हमारे पास क्या हो सकता है, ten to the power nine, right. तो अगर हमारे पास यहाँ पे log of ten to the power nine लिख रहे हैं हम, ten to the power nine minus zero रखें अगर हम मैक्सिमम माइनस मिनिमम, तो हमारे पास ten to the power nine आ रहा है। और log ten to the power nine हमारे पास क्या होता है, log ten to the power nine हमारे पास क्या होता है, nine into log of ten. तो आप, आपको ये चीज़ पता होगी नाइन हम पावर में नीचे उतार सकते हैं, तो ये हमारे पास क्या वैल्यू आ रही है, थर्टी। तो ये हमारे पास, हमारे पास लूप जो है मैक्सिमम टाइम्स हमारे पास थर्टी टाइम्स चलेगा, और हम थर्टी टाइम्स इस फंक्शन को कॉल कर रहे हैं, तो हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ओवरऑल कितनी आने वाली है, थर्टी इंटू एन। तो ये हमारे पास लास्ट टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होने वाली है इस पूरी एल्गोरिथम की, और थर्टी इंटू एन थर्टी हमारे पास कांस्टेंट वैल्यू हो गई। तो आप चाहो तो यहाँ पे आप ये लिख सकते हो मैक्सिमम माइनस मिनिमम, अगर आप ये नहीं लिखना चाहते तो आप ten to the power nine direct भी लिख सकते हो। हमारे पास हाईएस्ट वैल्यू क्या आ सकती है, ten to the power nine. तो आई होप आपको ये लॉजिक समझ आया होगा, थर्टी इंटू एन है तो इसको हम एन लिख सकते हैं। तो हमारी time complexity overall of N आ रही है, या फिर आप इसको कह सकते हो N into ten to the power nine, log of ten to the power nine. तो अगर आपको टाइम और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी के बारे में अच्छे से डिटेल में समझना है, बिल्कुल बेसिक से समझाया हुआ है, तो हमारे java plus DSA course के अंदर रिसेंट वीडियो है हमारे पास टाइम और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा हमारे पूरे playlist का। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। And thank you for watching.